नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 29 February 2020 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज हमें दो इश्यूज डिस्कस करने हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एक कफ सिरप में पॉइजनिंग की वजह से जम्मू एंड कश्मीर में 12 बच्चों की डेथ हो गई है। काफ़ी ज़्यादा सीरियस इशू है। दूसरे नंबर पर हम डिस्कस करेंगे साउथ एशिया के इकोनॉमिकली इंटीग्रेशन के बारे में। ऐसा क्यों हुआ कि आसियान और ईयू जैसी ऑर्गेनाइजेशंस अपने अपने रीजन्स को इकोनॉमिकली इंटीग्रेट कर सकी, बट सार्क ऐसा नहीं कर पाई। दो ही आर्टिकल्स आज इंपॉर्टेंट हैं, चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article cough syrup के पॉइजनिंग से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। हिमाचल प्रदेश में एक ड्रग मैन्युफैक्चरर के द्वारा cold best PC cough syrup की मैन्युफैक्चरिंग की जाती थी। ये कोल्ड बेस्ट पीसी क्या है? ये देखो खांसी को ठीक करने के लिए सिरप है, बट देखो cold best PC cough syrup के कंजप्शन की वजह से जम्मू एंड कश्मीर के उधमपुर जिले में 12 बच्चों की डेथ हो गई है। चंडीगढ़ पीजीआई का कहना है कि cold best PC cough syrup में डाइइथाइलिन ग्लाइकोल का कंटामिनेशन पाया गया है। डाइइथाइलिन ग्लाइकोल ये देखो एक एंटी फ्रीजिंग एजेंट है। इसके कंजप्शन की वजह से किडनी फेलियर हो जाता है और पैरालिसिस भी हो जाता है, सांस लेने में प्रॉब्लम आती है और अल्टीमेटली पेशेंट की डेथ हो जाती है। तो डाइइथाइलिन ग्लाइकोल का कंटामिनेशन पाया गया है कोल्ड बेस्ट पीसी में और इस वजह से 12 बच्चों की डेथ अभी तक हो चुकी है। अभी देखो फर्दर जांच करवाई जा रही है इस सिरप की। ये चौथा बड़ा मामला है जब किसी फार्मास्यूटिकल ड्रग में ग्लाइकोल पॉइजनिंग हुई हो और जिसकी वजह से बच्चों की डेथ हुई हो। इससे पहले 1973 में इसी प्रकार का इंसिडेंट सामने आया था और चेन्नई के इग्मोर हॉस्पिटल में 14 बच्चों की डेथ हो गई थी। 1986 में मुंबई के जेजे हॉस्पिटल में 14 बच्चों की डेथ हो गई थी। वैसे वो बच्चे रिकवर कर रहे थे, लेकिन उन्होंने एक ऐसे ड्रग का सेवन किया जिसमें ग्लाइकोल का कंटामिनेशन था। 1998 में दिल्ली में दो हॉस्पिटल्स में 33 बच्चों की डेथ हो गई थी इसी प्रकार से ड्रग में पॉइजनिंग की वजह से ग्लाइकोल का कंटामिनेशन था। इस केस में सीधे तौर पर मेन जो गलती है वो देखो ड्रग मैन्युफैक्चरर कंपनी की है। उनको डिटेक्ट करना चाहिए था, टेस्ट करना चाहिए था कफ सिरप की मैन्युफैक्चरिंग से पहले इसमें डाइइथाइलिन ग्लाइकोल की मात्रा कितनी है। अगर वो ऐसा करते तो ग्लाइकोल की पॉइजनिंग ना होती और बच्चों की डेथ ना होती। जो भी दोषी है उसको प्रोसिक्यूट किया जाएगा। बट देखो अभी फिलहाल अथॉरिटीज का जो फोकस होना चाहिए वो इस बात पर होना चाहिए कि इस ड्रग मैन्युफैक्चरर कंपनी ने कहां कहां cold best PC cough syrup को बेचा है। जम्मू एंड कश्मीर में बेचा था जहां पर बच्चों की डेथ हुई। इंडिया में जिस भी राज्य में जिस भी जगह पर बेचा सब जगह इस दवाई को रिकॉल करना चाहिए। रिकॉल के ऑर्डर वैसे हिमाचल प्रदेश की अथॉरिटीज़ के द्वारा दिए गए हैं, लेकिन देखो एक जनरल स्टेटमेंट जारी की गई है कि हम इस दवाई को रिकॉल कर रहे हैं। अरे भाई आप सीधा सीधा ढूंढो ना कि कौन सी इस दवाई का कोल्ड बेस्ट पीसी जिसके कंजम्पशन से बच्चों की डेथ हुई, कौन सा बैच कहाँ पे बिका, एक एक बोतल को आप ढूंढ के लाओ ताकि और ज़्यादा बच्चों की डेथ ना हो इस कफ सिरप के कंजम्पशन की वजह से। जनरल स्टेटमेंट से काम नहीं चलेगा। देखो यूएसए में इसी प्रकार का मामला सामने आया था 1937 में। उस समय क्या हुआ था, यूएसए की अथॉरिटीज पूरी तरह से हरकत में आ गई थी। रेडियो पर और दूसरी जगह पर कम्युनिकेशन कैंपेन चलाए गए थे कि किसी ने भी ये कफ सिरप खरीदा है तो वो इस कफ सिरप का सेवन ना करे और अथॉरिटीज से कॉन्टैक्ट करे ताकि हम ये कफ सिरप आपसे वापस ले सकें। जितने इंस्पेक्टर्स थे यूएसए की अथॉरिटीज के पास, सारे food inspectors, food and drug inspectors सड़कों पर आ गए थे एक एक बोतल को जब्त करने के लिए। अगर कोई कस्टमर ये कहता कि मैंने बोतल को फेंक दिया तो गली में उस भी बोतल को ढूंढ के लाया गया। लेकिन देखो इंडिया में अभी फिलहाल इस प्रकार की कोई अर्जेंसी दिखाई नहीं देती है। एक रिपोर्ट के अनुसार अभी भी कोल्ड बेस्ट पीसी के कफ सिरप की चौंतीस सौ बोतल्स को ट्रेस नहीं किया जा सका है। और वैसे भी देखो जिनको ट्रेस किया गया है उनके बारे में भी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, किस बैच को ट्रेस किया जा चुका है और किस बैच को ट्रेस किया जाना बाकी है। हमारे देश में डीसीजीआई यानी drug controller general of India, ये देखो पूरी इंडियन मार्केट में ड्रग के रेगुलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, but drug controller general of India की तरफ से अभी कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है cold best PC cough syrup के बारे में। इवन डीसीजीआई की जो वेबसाइट है, वेबसाइट पर भी इस कफ सिरप का कोई मेंशन नहीं है। इसका देखो एक रीजन ये भी है, बाकी देशों की तरह हमारे देश में अगर कोई दवाई, कोई ड्रग कंटामिनेटेड पाई जाती है या फिर नकली पाई जाती है, उसको वापस कैसे रिकॉल किया जाएगा, इसके लिए कोई भी बाइंडिंग गाइडलाइन या फिर रूल्स को नहीं फॉलो किया जाता है इंडिया के द्वारा। जबकि दूसरे देशों में एक मैकेनिज्म है, इस्टाब्लिश्ड मैकेनिज्म, कि जब कोई दवाई नकली पाई जाती है तो क्या-क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूटर कैसे दवाई को रिकॉल करेगा, केमिस्ट क्या भूमिका निभाएगा अगर किसी ड्रग को रिकॉल किया जाता है। बट इंडिया में अथॉरिटीज़ के द्वारा किसी इस्टाब्लिश्ड मैकेनिज्म को फॉलो नहीं किया जाता है। जो फिफ्टी नाइन्थ रिपोर्ट है parliamentary standing committee on health की, इसके साथ साथ डब्ल्यू एच ओ की जो रिपोर्ट है इसमें इंडिया को चेतावनी दी गई थी कि DCGI national recall framework establish करें और उस फ्रेमवर्क के तहत अगर किसी ड्रग को वापस रिकॉल करना हो तो उसे रिकॉल किया जाए। कुछ गाइडलाइंस देखो ड्राफ्ट तो की गई थी इस सिलसिले में 2012 में, लेकिन उन, उन गाइडलाइंस को कभी नोटिफाई नहीं किया गया।
2016 में एक रिपोर्ट राइटर कहते हैं मेरे द्वारा सबमिट की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ को। मैंने सजेस्ट किया था कि भैया आप ड्रग रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में रिफॉर्म लेके आओ और एक national drug recall framework establish करो, इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। जब भी किसी दवाई को वापस मार्केट से रिकॉल करने की आवश्यकता पड़े तो इस फ्रेमवर्क के तहत काम हो और जल्दी से दवाई को रिकॉल किया जा सके, इसलिए आवश्यकता है एक नेशनल ड्रग रिकॉल फ्रेमवर्क की। बट मेरी जो राय थी उसको इग्नोर कर दिया गया मिनिस्ट्री के द्वारा, राइटर कहते हैं। बाद में एक केस भी चल रहा है दिल्ली हाईकोर्ट में और उस केस में भी मैंने कहा था कि नेशनल रिकॉल मैकेनिज्म को नोटिफाई किया जाए, बट सरकार ने अभी तक इस केस में कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया है। क्या सरकार प्लान कर रही है इस प्रकार का नेशनल रिकॉल मैकेनिज्म इस्टाब्लिश करने के लिए या फिर नहीं कर रही है? इसके अलावा राइटर के द्वारा लास्ट में एक और सजेशन दिया जाता है। देखो, वो सप्लायर, चेन्नई का सप्लायर जिसने हिमाचल प्रदेश की ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को डाई इथाइलिन ग्लाइकोल की सप्लाई की थी, उस सप्लायर पे भी रेड मारनी चाहिए और उस सप्लायर के सारे रिकॉर्ड को जब्त करना चाहिए। हिमाचल प्रदेश की ड्रग मैन्युफैक्चर कंपनी के अलावा और कौन-कौन सी कंपनीज को डाई इथाइलिन ग्लाइकोल की सप्लाई की गई है चेन्नई के उस सप्लायर के द्वारा, क्योंकि देखो डाई इथाइलिन ग्लाइकोल की कंटामिनेशन की वजह से मौत हुई है बच्चों की, तो और किसी ड्रग में भी इस डाई इथाइलिन ग्लाइकोल का कंटामिनेशन हो सकता है, तो इस चीज को भी ट्रेस करना चाहिए अथॉरिटीज को। लेकिन ये तभी पॉसिबल होगा अगर जल्दी से चेन्नई के सप्लायर पर रेड मारी जाती है। लास्ट में आर्टिकल में कहा जाता है, देखो ये इश्यू काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, बट इंडिया की अथॉरिटीज़ का जो रिस्पॉन्स है काफ़ी ज़्यादा ढीला ढाला है और हैरानी वाला है। और ज़्यादा बच्चों की डेथ हो सकती है, हमें पता है इस कफ सिरप के कंजप्शन की वजह से, फिर भी जिन अर्जेंट स्टेप्स को लेने की आवश्यकता थी उनको नहीं लिया गया। जैसा हमने शुरुआत में भी डिस्कस किया, यूएसए समेत दूसरे डेवलप कंट्रीज में किस प्रकार से पूरा जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो एक्टिव हो जाता है दवाई को रिकॉल करने में, और जो इंडिविजुअल केमिस्ट हैं वो भी एक बड़ी भूमिका निभाते हैं, बट उस प्रकार का रिस्पॉन्स इंडिया में नहीं देखने को मिल रहा है। इसलिए जल्द से जल्द नेशनल रिकॉल मैकेनिज्म इस्टाब्लिश करने की आवश्यकता है। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल साउथ एशिया के इकोनॉमिक इंटीग्रेशन से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। रानिल विक्रमासिंघे, ये देखो श्रीलंका के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। ये द हिंदू न्यूज़पेपर की किसी इवेंट में शामिल हुए थे और वहां पर इन्होंने कहा सार्क ऑर्गेनाइजेशन पूरे साउथ एशिया को इकोनॉमिकली इंटीग्रेट नहीं कर सकी और दूसरी तरफ कुछ ऑर्गेनाइजेशंस फॉर एग्जांपल आसियान ने साउथ ईस्ट एशिया को इकोनॉमिकली इंटीग्रेट किया, यूरोपियन यूनियन ने भी यूरोप के कंट्रीज को इकोनॉमिकली इंटीग्रेट किया, इवन कुछ देशों ने वहां पर कॉमन करेंसी को भी अपनाया हुआ है। तो ऐसा क्या हुआ कि साउथ एशिया इकोनॉमिकली इंटीग्रेट नहीं हो उसका? आप कुछ डेटा भी देख लीजिए। देखो आसियान के मेंबर कंट्रीज जितना टोटल ट्रेड करते हैं उस ट्रेड का ऑलमोस्ट 40 से 60 परसेंट इंट्रा रीजनल ट्रेड होता है, यानी आपस में उनका होता है। उसी प्रकार से यूरोपियन यूनियन के मेंबर कंट्रीज जो हैं उनका भी टोटल जितना ट्रेड है 40 से 60 परसेंट तो उनका आपस में है, बट सार्क के मेंबर कंट्रीज के बीच टोटल ट्रेड का सिर्फ 4 से 5 परसेंट इंट्रा रीजनल ट्रेड होता है, यानी आपस में ट्रेड होता है। बाकी सार्क के मेंबर कंट्रीज का ट्रेड दूसरे देशों के साथ होता है। तो इसके पीछे देखो मेनली दो तीन रीजंस रिस्पॉन्सिबल हैं। एक तो सार्क ऑर्गेनाइजेशन का असफल होना। जब सार्क को इस्टेब्लिश किया गया था 1985 में, तब यह सोचा गया था कि बायलैटरल इश्यूज को दरकिनार करके इस पूरे रीजन को इंटीग्रेट करने की दिशा में काम होगा, बट देखो ऐसा नहीं हुआ। सार्क ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच टेंशन्स की भेंट चढ़ गई। पाकिस्तान बार-बार इंडिया में टेररिज्म को प्रमोट करता है, इसकी वजह से इंडिया और पाकिस्तान में टेंशन्स रहती हैं और इंडिया और पाकिस्तान में टेंशन्स की वजह से सार्क ऑर्गेनाइजेशन भी सफल रूप से काम नहीं कर पाती है, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के बीच टेंशन्स इस ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग में भी देखने को मिलती हैं। आप देख लीजिए 2014 के बाद से ही सार्क का कोई समिट ऑर्गेनाइज नहीं हुआ है। जब कोई एग्रीमेंट को साइन करवाने की कोशिश की जाती है, जैसे मोटर व्हीकल एग्रीमेंट या फिर पूरे रीजन में एक ग्रिड इस्टेब्लिश करने की कोशिश की जाती है, तो पाकिस्तान रोड़ा अटकाता है। पाकिस्तान को लगता है इसका फायदा जो है वो इंडिया को होगा। इंडिया ने सार्क के मेंबर कंट्रीज के लिए एक सैटेलाइट लॉन्च किया, लेकिन पाकिस्तान ने उस सैटेलाइट की सर्विसेज का लाभ उठाने से इनकार कर दिया। तो सार्क ऑर्गेनाइजेशन का असफल होना एक रीजन है जिसकी वजह से ये पूरा रीजन जो है वो इकोनॉमिकली इंटीग्रेट नहीं हो उसका। दूसरा वैसे देखो रीजन ये भी है, कॉम्प्लीमेंट्रीज कम हैं। जैसे इंडिया बांग्लादेश की बात कर लीजिए, इंडिया भी जूट बेचता है, बांग्लादेश भी जूट बेचता है, इंडिया भी टेक्सटाइल सेक्टर में स्ट्रोंग है, बांग्लादेश भी टेक्सटाइल सेक्टर में स्ट्रोंग है। अगर ना कॉम्प्लीमेंट्रीज हों कि इंडिया एक चीज़ बेचे जिसकी जरूरत बांग्लादेश में है और बांग्लादेश की कोई चीज़ स्ट्रोंग है वो इंडिया में बिके तो बल्कि व्यापार और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। बट कॉम्प्लीमेंट्रीज थोड़ी कम है, इस वजह से दोनों देश, ये सिर्फ एग्जाम्पल है, मतलब दूसरे देशों के साथ भी ऐसा होता है, ये इंडिया और बांग्लादेश का सिर्फ हम एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे हैं। तो कॉम्प्लीमेंट्रीज कम होने की वजह से कंपटीशन रहता है साउथ एशिया के मेंबर कंट्रीज में, और इसलिए टैरिफ ज़्यादा लगा के रखते हैं कंट्रीज अपनी डोमेस्टिक कंपनीज को बचाने के लिए। तो इंडिया को थोड़ा लीड लेना चाहिए। इंडिया एक बड़ा देश है, इंडिया का चाइना, यूएसए, सऊदी अरेबिया, यूएई, इनके साथ बहुत बहुत बिलियन डॉलर्स का व्यापार होता है। तो छोटे जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज हैं इनके साथ व्यापार में इंडिया को थोड़ा लिबरल रवैया अपनाना चाहिए, क्योंकि देखो ये पूरा रीजन अगर इकोनॉमिकली इंटीग्रेट होता है, चाहे सार्क की सहायता से या फिर बिम्स्टेक की सहायता से, इवन बिम्स्टेक ऑर्गेनाइजेशन भी कोई अच्छा काम नहीं कर पाई है, तो इसका सबसे ज़्यादा जो फायदा होगा वो इंडिया को होगा, क्योंकि छोटे-छोटे हमारे जो पड़ोसी देश हैं इनकी डिपेंडेंसी क्रिएट हो जाएगी इंडिया के ऊपर। अभी देखो वो अपने इकोनॉमिकली फायदे के लिए चाइना की तरफ देखते हैं, अगर उनको इंडिया से काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा, इंडिया के ऊपर उनकी डिपेंडेंसी होगी, तो फिर वो चाइना की तरफ ज़्यादा इंक्लाइन नहीं होंगे और पूरे रीजन में इंडिया चाइना के इन्फ्लुएंस को कंटेन कर पाएगा। इवन देखो इसके अलावा रानिल विक्रमसिंघे ये भी राय देते हैं कि आरसीईपी जैसे एग्रीमेंट्स में इंडिया और बेहतर ढंग से नेगोशिएट कर पाएगा अगर ये रीजन इकोनॉमिकली इंटीग्रेट होता है। अगर सार्क ऑर्गेनाइजेशन सफल नहीं हुई, बिम्स्टेक ऑर्गेनाइजेशन सफल नहीं हुई, तो कोई सब रीजनल एग्रीमेंट साइन इंडिया को करना चाहिए, कुछ तो कम से कम इकोनॉमिकली इंटीग्रेशन हो। सब रीजनल एग्रीमेंट जैसे इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, थाईलैंड, कम से कम ये चार देश एक साथ आए, कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट आपस में साइन करें, ताकि कम से कम पूरा किसी ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर कंट्रीज आपस में कोई एग्रीमेंट साइन नहीं कर सकते हैं, तो तीन चार जितने भी मेंबर कंट्री राजी हैं वो तो आपस में साइन कर लें किसी प्रकार का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ताकि सबको फायदा हो। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया साउथ एशिया के इकोनॉमिकली इंटीग्रेशन से संबंधित। राय यही दी जाती है रानिल विक्रमसिंघे के द्वारा कि देखो या तो टेंशन्स कम हो इंडिया और पाकिस्तान के बीच ताकि सार्क ऑर्गेनाइजेशन चल पड़े, लेकिन ऐसा होना मुमकिन नहीं दिखाई देता है। तो तीन चार कंट्रीज के साथ एक सब रीजनल एग्रीमेंट इंडिया के द्वारा साइन किया जा, जा सकता है कुछ हद तक रीजन को इकोनॉमिकली इंटीग्रेट करने के लिए। इसके लिए इंडिया को थोड़ा लिबरल रवैया अपनाना होगा और टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर्स को कम करना होगा। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। दो आर्टिकल्स आज हमने डिस्कस किए, एक cold best PC cough syrup के कॉन्टामिनेशन के बारे में, दूसरा साउथ एशिया के इकोनॉमिकली इंटीग्रेशन के बारे में। Thank you, thank you very much for discussion.